नमस्कार, आप देख रहे हैं Janbol News, मैं हूं आपके साथ सऊद आलम। 2020 ये चुनावी साल है। एक तरफ दिल्ली में चुनाव होने वाला है जो फरवरी महीने में होगा, तो दूसरी तरफ इस साल के अंत में बिहार में विधानसभा का चुनाव होने वाला है। इसी बीच आइए हम पटना के निवासियों से और पटना वासियों से बात करते हैं और जानते हैं कि पटना में अगर अभी चुनाव होता है, यानी बिहार में अभी चुनाव होता है, तो वो किसे मुख्यमंत्री के तौर पर देखना चाहेंगे, किसे सरकार में लाना चाहेंगे, कौन इस बार सत्ता पे काबिज होगा। अंत में चुनाव होने वाला है, अगर अभी चुनाव होता है तो किसे वोट करिएगा?
<laughs> नीतीश कुमार को।
क्यों नीतीश कुमार को?
वो अ, पटना का माहौल तो काफ़ी चेंज हो गया उन, उनका काम भी दिखता है। <laughs> पटना हाँ पूरा बिहार का माहौल चेंज हो गया है।
पटना का माहौल चेंज। अभी पटना में कुछ दिनों पहले बाढ़ आई थी, उस दरमियान सरकार की तरफ से क्या किया गया था? आपका लग, लगभग इसी एरिया भी डूबा था,
हम हमको बाढ़ का अनुभव नहीं रहा मेरा मेरे घर में पानी नहीं आया था।
आपके घर में पानी नहीं आया।
नहीं।
ये 2020 चुनावी साल है, इस साल के अंत में बिहार में चुनाव होने वाला है, अगर अभी चुनाव होता है तो किसको वोट करिएगा?
हम भाजपा को पसंद करेंगे वोट करना।
मुख्यमंत्री के तौर पर किसको देखना चाहिएगा?
सुशील कुमार मोदी को।
क्यों सुशील कुमार मोदी?
मोदी ने अच्छा काम किया है इंडिया में, चाहे वो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स हो, चाहे हर चीज़ मोदी अच्छा कर रहे हैं।
अच्छा कर रहे हैं।
अच्छा कर रहे हैं। और हमें हम चाहेंगे कि वो बिहार में भी <clears throat> अच्छा करें, उन्हें मौका दिया जाए। हर बार जेडीयू के साथ सरकार रह रही है उनकी, इस बार चाहेंगे हम इंडिविजुअल चाह रहे हैं कि मोदी की सरकार आए।
तो आप इंडिविजुअल चाह रहे हैं कि सरकार बने, आप किसको वोट करना चाहिए?
Same BJP.
क्यों बीजेपी?
बीजेपी अब देख रहे हैं कि पूरा भारत चला रहा है इतना बेहतर तरीके से, तो बिहार में भी एक बार मौका मिलना चाहिए उन लोगों को, इसलिए बीजेपी के सपोर्टर हैं हम लोग।
अच्छा, कहा जा रहा है कि रोजगार की बहुत ज़्यादा कमी है, ये दूसरा टर्म है बीजेपी का सेंट्रल में, क्या लगता है रोजगार के लिए
रोज़गार देखिए, सरकार तो अपने तरफ से कर ही रहा है रोज़गार के लिए, हम लोग को भी थोड़ा आगे बढ़ना चाहिए।
क्या किया जा रहा है सरकार की तरफ से, आपके हिसाब से अगर पूछें तो क्या किया गया?
इतने सारे वैकेंसीज निकाल रहे हैं बीजेपी के रहते, वही कांग्रेस का पिछले रिकॉर्ड, पीछे से रिकॉर्ड उठाकर देखिएगा तो इतना वैकेंसी रेलवे में इतना निकला है, एसएससी,
कौन कौन से वैकेंसीज निकली ना, मतलब कौन कौन सा?
group D, group C, यही सब है और क्या, मतलब फिर भी है वैकेंसीज आ रहे हैं।
अरे जिसके पास क्वालिटी है वो नौकरी लेगा ही लेगा।
जो जो पढ़ा लिखा है, जो एलिजिबल है, जो क्वालिफाइड है, उसको नौकरी तो मिल ही रहा है, ऐसा तो नहीं है कि बैठा हुआ है। इस बात से अच्छा है और क्या।
इस साल के अंत में चुनाव होने वाला है, किसको वोट करिएगा अगर अभी वोटिंग हो तो?
ऑफकोर्स बीजेपी और कौन? बीजेपी।
क्यों बीजेपी?
क्योंकि बहुत चीज़ तो मतलब काम कर रहा है और गवर्नमेंट का कांग्रेस से तो लाख गुना अच्छा है कंपेयर करिएगा कांग्रेस से। अपने देश में दो ही पॉलिटिक्स ज़्यादा आता है जो कांग्रेस और बीजेपी।
तो मतलब जो नॉर्मली कंपेयर करिएगा तो ज़्यादा बीजेपी का ही सपोर्ट होगा ही, क्योंकि हर चीज़ बहुत सारा एक्शन लिया है वो, मतलब से थ्री सेवेंटी जम्मू वाला हटाया, फिर अभी देखिए अयोध्या वाला जो जीत वो हुआ क्लियर हुआ, तो सिंपल सा बात है, वोट तो उसी को जाएगा बीजेपी को।
बिहार में किसको वोट करना चाहिएगा, किसको मुख्यमंत्री बनाना चाहिए?
और नीतीश कुमार भी कर्मठ हैं, वो भी वो सही है नीतीश कुमार, वो भी काम सही कर रहे हैं, और सुशील मोदी भी दोनों अच्छे अच्छे मिलकर काम कर रहे हैं। अगर गठबंधन रहा तो फिर नीतीश को ही जिताएंगे, नीतीश को ही बनाएंगे।
गठबंधन नहीं रहा तो?
गठबंधन नहीं रहा तो फिर अपना सुशील मोदी को देंगे वोट, क्योंकि केंद्र सरकार और राज्य सरकार एक एक रहेगा तो ज़्यादा डेवलप होगा, ज़्यादा काम होगा, इसलिए हम लोग बीजेपी को देंगे। अगर एक क्योंकि जो सेंट्रल गवर्नमेंट का जो है और जो स्टेट गवर्नमेंट का, दोनों एक जैसा एक एक पार्टी का रहेगा तो ज़्यादा सपोर्ट करेगा ना एक दूसरे को, तो इसलिए ऑफकोर्स बीजेपी को ही देंगे।
गया से इस साल के अंत में चुनाव होने वाला है बिहार में, अगर अभी चुनाव होता है तो किसको वोट करिएगा?
जी ऐसे तो फिलहाल आरजेडी का ही, आरजेडी तेजस्वी जी।
आरजेडी को वोट करिएगा। सीएम किसको देखना चाहिएगा?
जी बिल्कुल तेजस्वी, तेजस्वी।
क्यों तेजस्वी?
चूँकि ऐसे अभी फ़िलहाल देखा जाए तो बेरोजगार बहुत ज़्यादा नीतीश की सरकार में बढ़ी है, और जहाँ तक घुसपैठ की ये सब के बारे तो बहुत ज़्यादा बढ़ी है, इस वजह से। और ऐसा है कि हर बार चेंज बहुत ज़रूरी है, और पक्ष विपक्ष की बातें तो होना ज़रूरी है, और चेंज भी होना बहुत ज़रूरी है। पाँच साल में ये का किए, अगले साल अगले को मौका मिलना चाहिए।
कहाँ से हैं आप?
हम नालंदा जिला से हैं।
नालंदा जिला से।
हम्म।
बिहार में इस साल चुनाव होने वाला है, अगर वो चुनाव अभी होता है तो किसको वोट करिएगा?
हाँ,
किसको वोट करिएगा?
वोट तो एनडीए के करेंगे ऐसे।
एनडीए को करिएगा।
हम्म।
मुख्यमंत्री के तौर पर किसको देखना चाहिएगा?
हाँ,
मुख्यमंत्री के तौर पर किसको देखना चाहिएगा?
वो तो अब वोट पड़ला के बाद है ना, अभी का कहें मैंने।
आप किसको देखना चाहिएगा मुख्यमंत्री के?
आप हम एनडीए के वोट देंगे तो एनडीए के माने भाजपा के वोट देंगे तो हम माने भाजपा।
भाजपा को वोट करिएगा।
हाँ।
क्यों भाजपा को वोट करिएगा?
आ,
क्यों वोट करिएगा भाजपा को?
भाजपा के वोट अब तो माने
कोई रीजन होगा ना?
कुछो कारण न है, माने अपना अपना इच्छा है माने।
बस इसी तरह वोट दे दीजिएगा, चाहे जो करे। अच्छा सर, कहाँ से हैं आप बिहार में?
जहानाबाद।
जहानाबाद से। इस साल के अंत में बिहार में चुनाव होने वाला है विधानसभा का, अगर वो चुनाव अभी होता है तो किसको वोट करिएगा?
बीजेपी।
क्यों बीजेपी?
बीजेपी अच्छा काम कर रही है, केंद्र में जो सरकार है वो भी अच्छा काम कर रही है, प्रांतीय सरकार जो एनडीए है वो भी अच्छा काम कर रही है कंपैरेटिवली दूसरे शासन के तुलना में।
मुख्यमंत्री के तौर पर किसको देखना चाहिए?
सुशील कुमार मोदी।
नीतीश कुमार?
नीतीश कुमार को नहीं। गठबंधन में है तो उनकी लाचारी है, लेकिन हमारे मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ही हैं।
ये उनकी लाचारी है।
क्यों सुशील कुमार मोदी, कोई रीजन होगा ना?
सुशील कुमार मोदी वित्त मंत्री के रूप में कम से कम पंद्रह साल से काम कर रहे हैं, एक अच्छे वित्त मंत्री के रूप में स्थापित हुए हैं बिहार में, सीनियर मोस्ट लीडर है, काम करने वाला है और जनता को, आम जनता की सेवा करते हैं। जो जाता है ना काम लेके उनके पास, उस पर ध्यान दे के उसका काम करा देते हैं। ये उनका गुण है। हम देखे हैं व्यक्तिगत रूप से, मैं गया था महामहिम के कार्यक्रम के लिए सुशील कुमार मोदी के पास, और महामहिम का कार्यक्रम लेकर हमको सूचित कर दिए कि महामहिम का काम तय हो गया, कार्यक्रम आपके यहाँ तय हो गया है, इतना कौन करेगा। इसलिए मैं तो भाई उनका ऋणी हूँ, इसलिए मैं कहूँगा कि सुशील कुमार मोदी मुख्यमंत्री होंगे।
तो सर इस बीच नीतीश कुमार का क्या होगा?
क्या होगा, बदलना चाहिए नेतृत्व तो थोड़ा, पंद्रह साल से मुख्यमंत्री रहते होते अब थोड़ा बदलना भी चाहिए, टेस्ट बदलना चाहिए। हो गया पंद्रह साल हो गया, अब उनको बदलना चाहिए।
रहने वाले हैं बिहार में, कहाँ से हैं?
जगत नारायण रोड कदम कुआं।
कदम कुआं यानी पटना से हैं। अच्छा साहिल जी, इस बार बिहार में चुनाव होने वाला है इस साल के अंत में, अगर वो चुनाव अभी होता है तो आप किसको वोट करिएगा? अच्छा सोचिए,
ऐसे सोच सोच तो लिए हैं, लेकिन अभी तो नोटा को वोट करना चाहेंगे, नन ऑफ the above.
क्यों नोटा को वोट करना चाहिए?
कोई भी सही नहीं है। दसवीं पास दसवीं फेल आदमी वोट करता है, मतलब दसवीं पास दसवीं फेल आदमी वोट मतलब कि नेता बन जाता है और उसको हम वोट दें। हम इतने पढ़े लिखे हैं, हम खुद ट्वेल्थ पास हैं, हम क्यों वोट दें उसको? हम नहीं देंगे, हम अपना वोट ज़ाया भी नहीं करेंगे। हम देंगे वोट ही नहीं कि नहीं देंगे, देंगे लेकिन नहीं देंगे, किसी को नहीं देंगे, नन ऑफ the above.
सरकार तो बनेगी ना सर, किसको मुख्यमंत्री देखना चाहते हैं?
सरकार मुख्यमंत्री अभी तो नीतीश कुमार काम कर रहे हैं, उसमें तो सही लग ही रहा है, लेकिन तब भी उनसे अच्छा हम चाहते कि और अच्छे काम करें वो, और अच्छा काम करें।
और अच्छे चाहते हैं तो क्या चाहते हैं, बीस में फिर से मुख्यमंत्री बने या दूसरा कोई मुख्यमंत्री बनेगा?
वही बनेंगे, देखिए बनने वही बनेंगे, जैसे अभी जिस तरह से कार्यकाल हो रहा है उनका, बनेंगे तो वही, वही बनेंगे तो वही।
वही बनेंगे।
ये सबको पता है, सबको पता है।
क्यों लगता है आपको कि वही बनेंगे?
बिहार में कहीं भी जा चल जाइए आप, ये पटना जिला है, पटना जिला में पूछिए किसी से भी, वो बता ही देगा नीतीश कुमार के अलावा कोई है ही नहीं। बीजेपी देखिए, बीजे जैसे वो अपने पार्टी अलग है उनका, लेकिन जुड़े हुए हैं वो एनडीए, एनडीए से जुड़े हुए हैं तो, लेकिन वो ही बनेंगे ही। नीतीश कुमार, सीधा किसी से भी पूछिए नीतीश कुमार, नीतीश कुमार एक मुख्यमंत्री का उन पद बैठ गया उनके पास, और कोई हो ही नहीं सकता है।
मुख्यमंत्री पे वो जम गए हैं।
मैं तो वोट करूँगी नीतीश कुमार को करूँगी, लेकिन वो इस बार अगर अच्छे नहीं करें, जो हम लोग को चाहिए वो नहीं करेंगे तो हम लोग नया चाहेंगे।
क्या चाहिए आपको?
जो चाहिए वो सब मिल रहा है, लेकिन महंगाई इतनी बढ़ रही है कि लग रहा है कि हम लोग का किचन में कुछ प्याज की कमी हो जाती है, लहसुन की कमी हो जाती है, वो सब कैसे सॉल्व होगा? उसके लिए भी कुछ चाहिए, कुछ लेडीज़ के लिए कुछ और प्रेफरेंस चाहिए, जो है उससे ज़्यादा चाहिए।
लेडीज के लिए और प्रेफरेंस चाहिए।
रेलवे का टिकट का दाम बढ़ गया है, वो कम होना चाहिए। लेडीज़ के लिए कुछ कम होना चाहिए कम से कम।
ये जो सारा मसला आप गिना रही हैं कहीं ना कहीं केंद्र सरकार के अंतर्गत आता है।
आता तो है, ये तो केंद्र सरकार के अंदर है। बिहार सरकार से तो हम लोग का रोड ही सही करवा दे और पानी सही से मिलवा दे, यही बहुत है।
कर रहे हैं। घूमने के लिए आए हनुमान मंदिर।
अच्छा
अब जा रहे हैं अपना निशाबाद में लड़का रहता है।
अच्छा, हनुमान मंदिर घूमने आया था, निशाबाद में जा रहे हैं।
हाँ।
अच्छा बाबा, बिहार में इस साल चुनाव होने वाला है, इस साल के अंत में। अगर वो चुनाव अभी होता है तो किसको वोट करिएगा?
अरे हम तो पहले कांग्रेसी हैं।
अच्छा, कांग्रेसी हैं।
हाँ, हमारी सब का चक्कर पुराने हम लोग रिटायर्ड टीचर हैं तो हम लोग तो कांग्रेस को पसंद करते हैं।
हाँ, अच्छा, कांग्रेस को पसंद करते हैं,
भाजपा को हम तो लाइक हम नहीं करते हैं। हाँ।
तो क्यों भाजपा को लाइक नहीं करते हैं?
अरे जो किया वो कांग्रेस किया। ये लोग तो केवल पुलिंदा बना रहे हैं। रोजी रोजगार हमारे बच्चों को तो नहीं देंगे तो क्या हमको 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 तो कमा लिए, हमारे बच्चे कैसे जिएंगे? आज तक कुल कारखाना किए मोदी सरकार एक सुई का कारखाना खोले हैं आज तक।
तो क्या लगता है इस बार कौन मुख्यमंत्री बनेंगे बिहार में?
बिहार के मुख्यमंत्री अब देखिए किसका पलड़ा भारी होगा, हम नहीं कहे अपना ओपिनियन।
अच्छा, आपके हिसाब से कौन ठीक है सीएम के पद पर अगर बात करें तो?
सीएम के पद पर, सीएम के पद के लिए तो अब सोचना पड़ेगा।
सोचना पड़ेगा, मतलब कोई चेहरा नहीं है क्या?
<laughs> हाँ, चेहरा ये तो ठीक है, बाकी भाजपा के साथ रह करके कोई भी, भी नौकरी चाकरी वाला तो कहाँ, कोई नौकरी चाकरी वाला तो ये भी काम खाली जल भरो जल अभियान दुकान अभियान चला रहे, बच्चे किसी बच्चे को नौकरी हो रहा है क्या? बम्पर नौकरी जो कांग्रेस के समय में हुआ स्केल पर, अब तो अटल जी आए तो पेंशन बंद कर दिए, ये आए तो नौकरियाँ ख़त्म कर दिए, तो कैसे बाल बच्चा जिएगा? सवाल तो हम लोगों के, हम लोग तो जी गए, अब हम लोग का बाल बच्चा कैसे जिएगा?
चुनाव होने वाला है, अगर चुनाव अभी होता है तो किसको वोट करिएगा?
नीतीश कुमार को।
क्यों वोट करिएगा नीतीश को?
उनका विकल्प ही कोई नहीं है। कोई नजर आता तो किसी को हम कुछ बोलते भी, उनका कोई विकल्प ही नहीं है। रीजन क्या, वो जमीनी नेता है, वो आज से नहीं, शुरू से उनको देख रहे हैं, जब विधायक नहीं बने थे उस समय से उनको हम जानते हैं।
तो क्या वो बीजेपी के साथ रहते हैं तब सपोर्ट करिएगा या अकेले लड़ते हैं तब भी करिएगा?
नहीं, अकेले भी लड़ेंगे तो उन्हीं का सपोर्ट करेंगे, साथ में भी रहेंगे तभी सपोर्ट है। अपना चलना फिरना सब कर रहा है। पहले तो ऐसा था कि आदमी शाम में निकलता नहीं था, अब तो सब कोई दिन हो रात हो, जिस समय जहाँ मन होता जाता है। और छोटा मोटा घटना तो होते रहता है, ये सब तो अफवाह होता है कि ये हो गया वो हो गया, इसके लिए कोई दिक्कत थोड़ी होता है। वो आज भी होगा कल भी होगा, सब दिन होते रहेगा घटना। वो सब कम होना और ज़्यादा होना वो तो बाद की बात है। तो ऐसा कोई दिक्कत नहीं है कि हाँ वो खराब है या वो बहुत अच्छे है।
वोट फॉर नीतीश कुमार,
क्यों नीतीश कुमार?
क्योंकि वो हमारे सुपर शुरू से ही हमारे सर्वोपरि रहे हैं और उनके आने के बाद ही हम लोग देख चुके हैं कि भाई बहुत जगह विकसित, बहुत जगह विकास हुआ है। हर एक जगह पुल निर्माण, हर जगह सड़क निर्माण, हर एक जगह बहुत कुछ का ये मतलब खासकर वो एजुकेशन लेवल पर बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं। ये चीज़ हम अथी स्टूडेंट लोग के लिए बहुत अच्छा रहा।
है ना। और खासकर अब तो लड़कियां जो कभी घर से निकलती नहीं थी, अब घर से निकलती है, इधर उधर जाती है, बहुत कुछ अब अब उन, उनको भाई कहते हैं ना, माननीय दिल से मानते हैं नीतीश कुमार को, उन्हीं को हमेशा वोट देते हैं और देते ही रहेंगे।
क्या नाम है आपका?
आदित्य हुआ।
आदित्य। आदित्य, आप बिहार से हैं?
हाँ, बिहार से हूँ।
बिहार में कहाँ से?
मैं पटना से हूँ।
अच्छा, पटना से ही है। आदित्य, आपको पता है कि बिहार में चुनाव होने वाला है, इस साल के अंत में चुनाव होगा। अगर वो चुनाव अभी होता है तो आप किसको वोट करिएगा?
अ, अ, जब तक है कि हमने बीजेपी और जेडीयू को चांस दिया पिछले पाँच साल में, और उससे पहले वो आरजेडी के साथ भी थे, तो इस बार क्यों ना हम लो- मैं तो आरजेडी को इस बार मौका दूंगा कि देखता हूँ ये यंग ब्लड है, ये क्या करेंगे हमारे लिए। चांस हमने सबको दिया है, जेडीयू को भी दिया है, हमारे नीतीश कुमार भी पंद्रह साल, पिछले पंद्रह साल से उन्हीं का चल रहा है। अब तक मुझे कोई इतना वो मुझे प्रोग्रेस नहीं देखा। मैं अपनी सब स्कूल कॉलेज वाले सब बाहर गया हूँ, जब यहाँ आता हूँ मुझे बहुत अच्छा नहीं लगता कि हाँ ये बोलते डेवलपमेंट हुआ, डेवलपमेंट हुआ, ये सारी लोग जैसे लोग डेवलप किए ना, ये उनकी वजह से डेवलपमेंट, सरकार की कोई डेवलपमेंट नहीं है यहाँ पे। ये लोग जैसे जैसे लिटरेसी रेट बढ़ रही है, लोग बच्चे यहाँ यहाँ जितने भी अच्छे बच्चे आप देखते हैं सब बाहर चले जाते हैं। हमारे पास यहाँ पे जगह या कॉलेज बनाओ यार, अच्छे अच्छे कॉलेज है, एनआईटी जो जो नेफ्ट खोला है ये देख लो, ये भी अभी टॉप टेन में आता है फैशन टेक्नोलॉजी की वजह से। तो ये हमारी सरकार एजुकेशन पे ध्यान नहीं देती, ये बाकी है ना हमारा माइंड डाइवर्ट करने के लिए हम आपका प्लान ये है क्या बोलते हैं, स्मार्ट सिटी ला देते हैं आपके लिए, वो ला देते हैं, ये हमारे पास माइंड डाइवर्ट कर रही है, हमें अच्छी अच्छी चीज़ दिखा दी। इससे क्या होगा यार, पहले तुम लोगों को पढ़ाई तो दो बिहार में, इतने सारे यहाँ पे स- अ, जितने भी लोग ज़्यादातर बिहार के लोग हैं वो किसानी से पैसा कमाते हैं। हाँ ठीक है, मेरे मम्मी पापा है कि वो पैसा कमाते हैं, मैं बाहर जा जा गया, हम लोग के जैसे बच्चे बस वो बाहर जा पाते हैं, जो मतलब कि जिनकी फाइनेंशियल कंडीशन बहुत ख़राब है वो लोग बाहर नहीं जा पाते। वो लोग कैसे जा पाएंगे? किसान को तो कुछ पैसे कितना कमाते बेचारे, प्याज का भी रेट बढ़ गया था तो वो किसान तो वो बीस रुपए में बेच रहे थे, वो तो स्टॉक में जितने बिजनेसमैन होते वो अपना स्टॉक किए हुए होते कोल्ड स्टोरेज में कि वो अपना, ये तो हर साल होता है, ये सब कुछ नहीं है, सब सरकार का क्या लेना, सरकार भी कुछ नहीं करती, बिजनेसमैन का भी इसमें थोड़ा बहुत हाथ होता है, उतना स्टॉक कर लिया कि बाद में पैसे बढ़ाना है। तो यहाँ की सरकार पढ़ाई पे ध्यान नहीं दे रही, बाकी सब चीज़ पे ध्यान दे रही है। अरे पढ़ाई पे ध्यान दो, लोग अपने आप सुधर जाएंगे। बोलते हैं यहाँ पे दारू बंद, दारू बंद कर, बंदी कर दी भाई, पूरे इंडिया में मतलब कि वो चल रही है, दारू चल रही है, तो ये कौन सा कोई अलग स्टेट है? बस एक गुजरात में वो तो चलो हम मानते हैं कि वो महात्मा गांधी का वो बर्थ प्लेस था, इसलिए चलो वहाँ पे वो ड्राई स्टेट है उनको, कि दो अक्टूबर को भी हम लोग ड्राई स्टेट, हमारा पूरा वो ड्राई रहता है। लेकिन ये बिहार में तो मेरे ख्याल से डेमोक्रेसी छीन ली, ये कौन सा रूल है भाई? आपने लोगों का कुछ नहीं पूछा कि क्या लोग हो, क्या करना है, बस द- दारूबंदी करवा दी। सबसे ज़्यादा उसी से यहाँ पे मेरे ख्याल से टैक्स वैक्स आता था, जो भी है मेरे ख्याल से सबसे ज़्यादा, या फिर मतलब अच्छे खासा अमाउंट आता था। तो ये सब कुछ नहीं है, दारूबंदी करके क्या आप पढ़ाई तो नहीं ला रहे ना, आप पहले पढ़ाई लाओ, फिर उसके बाद दारू लोगों को आप समझा दो कि ये आपको कम करना है या ज़्यादा करना है, तो ये नहीं अच्छा इससे कैंसर हो रहा है, चलो इसी को मार देते हैं भाई, ये कैंसर वाला आदमी इसी को मार देते हैं। ये नहीं उसको ये नहीं देखेंगे उसको सुधारना क्या है, बस उसको ख़त्म करना है।
तो आदित्य, इसलिए आप आरजेडी को चांस देना चाहते हैं। आरजेडी,
क्योंकि यंग भी हैं और हमारे पास अब तक कोई यंग नहीं, बिहार में हमने जब तक देखा है, जब तक कोई भी हमारे जो हमें रिप्रेजेंट किए हों सी एम, हमने यंग हमारे जब से मैं देख रहा हूँ अपने एज से बता रहा हूँ, पिछले का मुझे इतना नॉलेज नहीं है पॉलिटिक्स वॉलिटिक्स का, तो क्यों ना हम लोग इसको यंग को देख के देखते हैं, क्या पता कुछ करें या नहीं भी करें तो कम से कम एक हमें तो पता चलेगा ना, संतुष्टि होगी। चलो हमने सबको मौका दिया, किसी ने अच्छा नहीं किया, फिर किसी और नया कोई आ, आए तो हम उसे वोट करेंगे।
अच्छा, आरजेडी की सरकार आती है, यंग, जैसा आपने बताया कि यंग उसमें मुख्यमंत्री होंगे, तो उनसे आप कौन सी अपेक्षाएं रखते हैं?
सबसे पहले यही अपेक्षा होगी कि यहाँ के सबसे पहले एजुकेशन लाइन को सही करें। सब अगर एजुकेशन लाइन पे जितने भी गाँव जो ज़्यादातर यहाँ पे बस एक पटना ही ख्याल से बहुत महानगर बना हुआ और कोई इतना नगर वगर नहीं है। वैसे नगर में बहुत सारे आते हैं, मेरे ख्याल से बिहार शरीफ ये सभी नगर में ही आते होंगे। तो वहाँ पे भी मतलब कि अब धीरे धीरे मैं देखता हूँ कि बहुत सारे कोचिंग खुल गए हैं, लोगों को पता चल रहा है पढ़ाई के बारे में। तो सबसे पहले ये बोलूँगा सरकारी स्कूलें और कॉलेज वॉलेज पे थोड़ा ध्यान दें। यहाँ पे मेरे ख्याल से सरकारी कॉलेज में मेरे से प्रोफेसर नहीं आता है, बस हर दिन मैं देखता हूँ कि बच्चे यहाँ पे बस प्रोटेस्ट कर रहे हैं। अरे प्रोटेस्ट कर रहे हैं, चलो चलो एक दो बार हो गया, लेकिन पहले प्रोफेसर आपके आ रही ना, बच्चे पढ़ ही नहीं रहे, एग्जाम देने जाते कैसे एग्जाम होता है। आप ये पाटलिपुत्रा भी बन गया नया, इससे पहले मगध यूनिवर्सिटी थी, उसी से वो बना है। तो उसमें पता चला तीन साल का कोर्स है, बच्चे चार साल में कोर्स कर रहे हैं, तो एक साल तो आप ऐसे बर्बाद कर दे रहे हो यार। और फिर उसके बाद बोलते हैं कि हाँ, इसमें हम क्या करेंगे। अरे पूरा हाथ ही आपका, सरकारी कॉलेज आप कैसे कंट्रोल नहीं कर सकते। सौ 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 साल हो गए पटना यूनिवर्सिटी के, कितने सौ साल कुछ हो गए हैं, पर पढ़ाई वढ़ाई पर ध्यान नहीं देते, बस अपना ये पैसा कमाने का तरीका है और कुछ नहीं। Thank you so much.
क्या नाम है आप?
अनिल कुमार।
कहाँ से हैं?
बाढ़ से।
बाढ़ से हैं। अच्छा अनिल जी, आ, चुनाव होगा ना इस बार, आपको मालूम होगा, तो क्या वो, हाँ हाँ, अभी वो विधानसभा का चुनाव होगा तो किसको वोट करिएगा?
हाँ मालूम है, विधानसभा का। विकास को वोट करेंगे, तरक्की को वोट करेंगे, उन्नति को वोट करेंगे, बिहार की खुशहाली के लिए वोट करेंगे, बिहार के हरियाली के लिए वोट करेंगे, बिहार बिहार के लोगों को जागरूक उत्साह करने के लिए वोट करेंगे।
ठीक है, उत्साह करने के लिए वोट करिएगा, विकास को वोट करिएगा, तो कौन विकास लाएगा? कोई आदमी होगा ना जी।
हाँ, डबल इंजन, डबल इंजन का जो गाड़ी रहेगा वो ज़्यादा सक्सेसफुल रहेगा, बशर्ते कि उसके नियत और नीति सही होना चाहिए। अब जिसका कोई जिसका कोई मैनिफेस्टो नहीं है, मैनिफेस्टो में गड्ढा है कि रोड है कि गड्ढा है कि रोड है, कुछ पता नहीं चलता है। रोड में गड्ढा की क्या है, उसका कभी नहीं विकास होगा। जगह जगह नब्बे के बाद अपहरण होता था, जितना पचपौनिया है, पचपन जात पचपौनिया, सबका इधर उधर अपहरण हो गया। और कमजोर जाति का नया साइकिल लाया दहेज में दिया, उसको दूसरे को यूज किया, नया मोटरसाइकिल लाया उसको दूसरे को यूज किया, भर भर पेट कमजोर, माने कमजोर जात को। वैसा को वोट देकर बिहार को बर्बाद नहीं करना है।
तो कैसा को वोट करना है?
जो तरक्की करे, जो कानून का राज लावे।
नाम कोई है आपकी नज़र में?
नाम डबल इंजन।
डबल इंजन।
हाँ, डबल इंजन जो रहेगा बिहार में, न जात पात चलेगा न धर्म चलेगा, विकास सिर्फ विकास चलेगा।
हाँ, विकास चलेगा। डबल इंजन की गाड़ी को वोट देंगे, जिसका सोच जो रात में सोचता है कि नहीं हमको विकास करना है मुल्क के लिए, प्रांत के लिए, जो जो नहीं कि हाँ पूरा दोनों हाथ घी कड़ाही में, मुंह मुंह कड़ाही में, जो रोड रोड को बेच दे, सड़क को पूरा बेच दे, कलेक्टरिएट में भैंस बांधे, उसको कभी नहीं वोट देना है।
अच्छा, इतना ना
जो कलेक्टरिएट को साफ करे, रोड रोड को साफ कर दे, सीधा बात है। जो भैंस बांधे कलेक्टरिएट में, कोर्ट कचहरी में, उसको वोट नहीं देना।
अनिल जी सुनिए ना, अनिल जी, इतना सारा दावेदार दावेदार लोग हैं बिहार में, कोई चेहरा नहीं है आपकी नज़र में जो लगता है कि मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री बन सकता है?
हाँ सर, हाँ हाँ, चेहरा कहे ना, जो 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 सेंट्रल में सोचता है, रात में सोता है तो वो सोचता है भारत के विकास के लिए, और जो बिहार में रात में सोता है तो वो सोचता है कि बिहार का विकास के लिए।
फिर उसका नाम क्या है जो सोता है? नाम बोलिए,
नाम गोपनीय है सर, ये गोपनीय चीज को कहाँ उघाड़ते हैं? मर्डर हो जाएगा मेरा बिहान कैसे मर्डर हो रहा था नहीं, नब्बे के बाद कितना मर्डर हुआ बिहार में?
कैसे कौन मर्डर कर देगा आप? अभी नहीं ना हो रहा है।
काहे नहीं हो जाएगा, काहे नहीं हो जाएगा? बता देंगे ना बिहार हमको चारों बड़ी दुश्मन लगा हुआ, आप हमको प्रचारित कर रहे हैं, हम नेता नहीं हैं। नहीं नहीं, गलत कहते हैं तो बोलिए, गलत कहते हैं तो बोलिए, हम अपना सेफ्टी बनावेंगे ना। अब हम जात बता दें तो, तो हम तुरंत वो दूसरे जात वाला मारना शुरू कर देगा।
ये गलत बात है। नहीं, ये
नहीं नहीं, धर्म बता दें तो यही तो बिहार में आज तक हुआ है, यही सब बिहार बर्बाद है। जातीय धर्म दूगो मिट जाए तो बिहार का कल्याण हो जाए, पूरे देश का कल्याण हो जाए।
तो आपके कहने का मतलब क्या है?
भारत का भारत का यह कमजोरी है कि जात और धर्म, ये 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 सब अंधभक्ति है, ये कुछ नहीं है, ये किसी को कोई नहीं देता है। कोई जात को दे देगा तो हमको नहीं खाने का है, एक हजार रुपया कभी नहीं देगा, आप गला घोट देगा, खेत लिखाने के लिए तैयार हो जाएगा। गलत बोलते हैं तो बोलिए।
नीतीश बाबू कहाँ थे? जितना इतना पानी में हम लोग डूबे थे, ये दिन कोई के नहीं देखना पड़े। जो छः छः हजार खाता में भी आना था वो भी नहीं आया। यही सरकार बनेगा। जो जो हम रोए हैं हम लोग, भगवान नहीं करे दिन कोई के देखा है, समझे। चार चार दिन भूख कर रहे हैं। जहिया कलसा बैठा था ना उस दिन हम लोग को चीख पुकारा, नहीं तो कोई तेरासी में जाके राजेंद्र नगर में देखे कि हम लोग को कितना क्षति गया है। हे भगवान, ये दिन कोई नहीं देखा, यही यही दिन के लिए उनको अब जितावेंगे। हम तो हम तो खून खौल रहा था, सब बोल रहे थे। तो
अच्छा, आप किसको किसको जिताइएगा आप?
हम मन गुप्ते रखे, किसी कोई जीते कोई हारे, जब मेरे लिए वो कामे नहीं किए। छः छः हजार खाता में कहाँ गया? हाँ? हम लोग एकदम इतना जो पानी में भींगे, नहीं तो हम लोग एकदम भिखाइन हो गए, इतना कि सोना सोना से चांदी तक डूब गया। बताइए, हम लोग भिखाइन बन के उनको वोट दें? यही
अच्छा, उनको नहीं दीजिएगा तो किसको दीजिएगा?
हमको जब जि, जिसको जरूरत आवेगा, जो बढ़िया विकास करेगा उसी को देंगे।
तो पहले दे दीजिएगा, उसके बाद ही ना विकास करेगा।
नहीं नहीं, पहले छह हजार खाता में आवे, छह हजार तब ना हम।
अरे तो जो बोले थे खाता में वो ना बोले थे, और कोई तो होगा ना।
नहीं नहीं, अभी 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 नहीं, अभी कुछ नहीं कहेंगे, अभी मन में बात रखेंगे। छह हजार रुपया हम लोग को कहाँ गया? हम पचास हजार मांग रहे थे, गरीब आदमी एकदम नहीं दिए हैं हम लोग को खाता। कोई देखे जीरो बैलेंस, ये सब सोचना गलत है। ये सब कहेंगे तो बाप रे पाप लगेगा उनको। जिसको आया होगा जो जान, हम लोग को तो नहीं आया, हम तो रोज खाते चेक करने जाते हैं। हम लोग लिखवाए हैं भी, यहाँ तक फोटो वोटो सब करवाए, लेकिन कुछ नहीं हम लोग को मिला।
क्या नाम है सर आपका?
सुभाष प्रसाद।
अच्छा सर, बिहार से हैं आप? कहाँ से बिहार में?
दानापुर कैंट तो बोल रहे हैं।
अच्छा, दानापुर कैंट से।
हाँ।
अच्छा, बिहार में इस बार चुनाव होने वाला है इस साल के अंत में, अगर वो चुनाव अभी होता है सर तो किसको वोट करिएगा?
अब ऐसा सवाल आप ट्यूनिक कर रहे हैं किसको वोट दीजिएगा, ये तो बड़ा नामुमकिन है।
जी।
लेकिन ऐसे तो बीजेपी का लग रहा है, जो शहरी क्षेत्र में हम रहते हैं, शहरी क्षेत्र के बता रहे हैं, वो सारा बीजेपी को।